हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब तो आज मैं कोई रेसीपी नहीं बना रही हूं तो मैंने सुचा को अपना घर दिखा दू तो देखिए ये है मेरा लॉबी है बार का बार साइड में ग्राउंड है अभी बातला वाले का गाड़ी आया है और ये मेरा में डॉर है ये तोरें में लगाया है मैंने और ये मेले यहां पर ऐसा लगाया है ये मेरा में डॉर है तो चलिए गर के अंदर चलते हैं और यहां उपर साइड में मैंने लाद कृष्णा की मूर्ति लगाई है सोरी फोटो लगाई है और ये मेरे घर की पूजा में मुझे पंडित जिनने इस कॉर्णर में बांदने बोला था नारियल तो मैंने बांदा है उसके बाजू में ये मेरे बच्चों के सब मैडल्स हैं और ये मेरे सास सजूर है लेप राइट साइड मेरा है सोकेश ये देखिए कुछ ऐसा है यहां पर भी मैंने बहुत सारी ट्रॉफिस का खजाना है फ्रेंट्स मेरे घर में ये देखिए एक कांच के अंड़ त्रॉफिस है कराटे की फाइट में जीता है ये सब अचीव किया है मैंने बड़ी मैंनत से और इसी की वाजों में ये भगवान का फोटो हो लगाया है मैंने захangी और उसके नीचे वाली धाधने मैंने जीजेस रख ठाक रहा है और ये रख सेखाई रख रहा है यहां पर आदर पर कुछ नहीं रखती हूँ और यह साइड में ये यहां पर वाच है और सामने के साइड में एसी लगा हुआ है और पर्दे हैं और ये बैड है मेरा छोटा सा और ये अंदर जाने वाले रस्ते पर पर मैंने भगवान का फोटो लगाया है और ये मेरे हस्बेन और मेरा तस्वीर है मेरे बिटे ने दिया था हमें एनिवर्सरी गिफ्ट और ये हम शिर्डी गए थे तो वहाँ पर हमने निकाला था और ये सेंटर में मैंने पर्दा लगाया है बहुत ही सुन्दर है और लेप्ट साइड में ये मेरा पूजागर है मेरा मंदीर है चोटा सा और ये वाल के उपर हमने कलाकारी किये देखिए ये सब हमने आनलाइन मंगाया है और उसी के नीचे यहाँ पर मेरा डाइनिंग टेबल है यहां पर हम लोग खाना कहते हैं सब बैटके उपर भी एक फैन है एक लाइट है और यहां पर भी दो फैन है दो लाइट है एक यहां पर है और यह साइड में परदा है बैड है और परदे के बाहर है गैलरी में दिखाती हूँ आपको गैलरी में मनी प्लांट लगा है मेरे हस्बंड बहुत प्रफंद है मनी प्लांट और यहां पर चैर रखती हूं मैं सुबह सुबह मॉर्निंग में मेरे हस्बंड और मैं बैठके यहां पर चाय पीते हैं और यह टीवी इसका डिस्प्ले गया है यह मुझे देना है किसी को और यह मेरा गैलरी है गैलरी में मैंने इसी का आउट लाइट यहां पर लगाया है आउट लेट लगाया है स्वरी यह मेरे हॉल का गैलरी है तो चलिए यहां डटलते हैं यह बीच में पर्दा है यहां पर वास बेशीन है हमारा और उसी के सामने है मेरा कीचन का फर्स फर्स मेंने फ्रीज रखा है चमत स्टैंड है और देवी मता केक मेंने तस्वीर लगाया है और यहां पर यह कॉर्णर में मैं सब चमच वागेरा रखती हूं यह सीजर है यह चमच स्टैंड छलनी वागेरा एक स्ट्रों डाइवर भी है चोटा सा कुछ न कुछ कीचन का लगता है कुकर वागेरा का ड़कन डीला हो जाए तो मैं लगाती हूं और यहां पर मैंने टोस्टर रखा है और यह इंजेक्शन रखा है प्रेस्टिज का यहां पर मैं ज्यादा नहीं दो चार बॉटले बरके रखती हूं और यह मेरा मत्का है इसका पानी मुझे बहुत अच्छा लगता है ठंडा रहता एकदम देखिए मत्के का डिजाइन कि इतना अच्छा है सुलिंडर है में और इस कॉर्णर में मैं खाली सिलेंडर रखती हूं और यह किचन के एरिये में भी मैंने पर्द अटांगा है यह साइड हमारा बैसिन है यहां पर मैंने चॉपिन प्लेट कप लगाया है यह मेरा माननी है बरतन का और यह मेरे किचन का प्लेट फार्म है यह मेरा रोटी का डब्बा तेल के डब्बे यह खाना बना के रखा है और उपर साइड में मैंने यह किचन के डब्बे लगा है है सेल्फ में मैंने दिखाया था आपको किचन क्लेनिंग में यहां पर मैंने यह कपड़ा टांगा है कुछ हाथ वागेरा पोचने के लिए एक यहां पर भी टांगा है गीला हो जाता है तो दूरन मैं पोच लेती हो हाथ को और किचन में भी उपर फैन है तो किचन से बाहर निकल के यह बहुत पेशन और यह मेरा वाश्रूम है वाश्रूम में मैं यह मौप रखती हूं दिवाल पर मैंने टांगा है पोच्छा मानने का और मुझे दो वाश्रूम मिले हैं इस घर में यह एक और हैं इंडियान और वेस्टर दोनों है और यहां पर एंटर कर रही हूं मैं मेरे बैडरूम में यह मैंने तोरन लगा है तो दोर पर देखिए फुल कलर फुल है और यह मैंने अइसा बेल टंगाई है मुझे बहुत पसंद है यह सब और यह किया मैंने बैडरूम में एंटरी यह देखिए फीड मैं आपको दिखाती हूं यह बैड है देखिए किस तरह का है यह डबल है यह बैड यह उपर नीचे ऐसा है तो मैं उपर से दिखाती हूं आपको यह देखिए यहाँ पर मेरा बेटा सोता है उपर वाले साइड पर और नीचे पूर्वी सोती है मेरी बेटी और इस कॉर्णर में मैं रखती हूं बलैंकेट्स गड़ी करके यह पूर्वी का बलैंकेट है यह मेरा और उनका है यह साहिल का है और उसी के साइड में मैं टावेल रखे हैं गड़ी करके यह मेरा हस्बन का टाविल है, यह मेरा है, है साहिल और पूर्वी का निचे वाला और कॉर्णर में मैंने कुछ ऐसी टंगाया है, यहां पर वाच लगी है और मैंने एक पीस टंगाया है यहांपर इसमें मैं कीज वगएरा टंगाती हूँ मास्क, इयरफॉन्स वगएरा और यहांपर मैंने कैलेंडर लगाया है और मेरा पर्स टंगाया है यहांपर और यहांपर साहिल के उपर साइड में मैंने यहां पर साहीं बबा का एक तस्वीर लगाया है बच्चों के लिए और यह स्विच पॉड लगाया है साहील राथ को फोन चार्ज बगरा करता है और यह मेरा छोटू सा स्पीकर मुझे बहुत पसंदे गाने सुनने के लिए और उसी के राइट साइड में ये मेरा कबड है ये साइड वाला मेरा है ये पूरा मेरा कबड है और ये इसमें मीरर है इसमें उपर भी है काफी स्टोरेज है इसमें ये पूरा कबड साइड बाई आट का है और ये साइड का मेरे हस्बिन का है और इसके अंदर बच्चों का है मीरर के अंदर वाले साइड में और नीचे ड्रॉर बगर लगे हुए है इसमें देखिए मीरर में से भी दिख रहे गर और ये कबर्ड के रग साइड में है यहाँ पर भी गैलरी है यह मैंने कर्दे लगाए है यह गैलरी है मेरा छोटा सा यहाँ पर मैं कपड़े सुकाती हूँ शाम के टाइम इतना दीख नहीं रहा है अभी काफी अच्छा मुझे स्टोरेज में गया है यहाँ पर स्ट्रेस अच्छा है कप्रेस खाती हूँ मैं यह कॉर्णर में ही मैंने यह हमारा सोनी का सीटर है यह मैं फॉंक्शन हगेरा में हम लोग लगाते हूँ काफी बड़ा है इसको मैं बहुत समाल के रखती हूँ और यह कॉर्णर में मेरे बेटे का बैट रखा है यहाँ पर भी मैंने यह सेल्प लगाया है मोबाल चार्जिंग वागरा के लिए तो यह देखिए यहाँ से कितना सुन्दर लग रहा है और यहाँ पर मैंने यह पैट वाला डॉर्मेट बिचाया है बाद्रूम के बाद्रूम के बाद्रूम देखा आपने मेरा अब चलती हूँ में आपको कृषन की ग्यालरी निदी कर वाशिंग मेस्ञीन रखा है मैंने आप लेकstyle दोती हूं रोड प्राइब बाटल है यहाद में पानी डालती हूं यहीं से ड्रेन हो जाता है पानी साइज में निकल जाता है पूरा बाहर का हेरिया दिशाई देता है यहां से मॉर्निंग में बहुत अच्छा लगता है मुझे यहां पानी आता है कपड़े लगाती हूं में बहुत अच्छा लगता है मुझे तो देखा आपने कैसा लगा मेरा घर आपको बताना जरूर यह फिर से मैं आ गई हूं हॉल में और बच्चों के फ्रैंट्स आये हैं यह है रचना प्राप्ती चाम को यह बच्चे खेलते हैं और यह है आयान तो हम प्राची और यह मेरी नटकट है मुझ चुपा रही है यह मेरी पूरवी है इसको आपने देखा ही होगा तो फ्रैंट्स यही था मेरा स्वीट सा प्यारा सा घर मुझे मेरा घर बहुत पसंद है मेरे लिए जन्नत है मेरा घर आपको कैसा लगा बताईये आणटी का मुझ आपको कैसा लगा यह बताईये और कॉमेट्स भी करणा बाइबाइब आई